इदर जर्मनी के म्यूनिक में प्रवासी भारतियों के बीच पियम मोदी पहुंचे पियम मोदी ने प्रवासी भारतियों को संबोधित किया उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया भारत को नई उम्मीद और विश्वा से देख रही है भारत लगाता प्रगदी के पथ पर आगे बढ़ रहा है और इसी का नतीजा है कि भारत ने विदेशी रिवेश में नया रिकॉर्ड बनाया है उन्होंने कहा कि आत निर्भर भारत अब वैश्विक चुनौतियों पर रोने वाला देश नहीं बलकि चुनौतियों का डटकर सामना करने वाला देश है जिसका उधारन भा अब तक का हाइस एक्सपोर्ट किया है यह इस बात का सबूत है कि एक और हमारे मैनिफेक्टरर्स नए आउसरों के लिए तयार हो चुके हैं वहीं दुनिया भी हमें उमीद और विस्वाद से देख रही है बीते ही वर्ष भारत ने एक सो ग्यारा बिलियन डॉलर्स यानि आठ लाग तीस हजार करोड रुपिये के एंजिनियरिंग गूर्ज का एक्सपोर्ट किया है आपात काल का कालखन इमर्जन्सी भारत के वाइब्रेंट डेमोकरिटिक इतिहास में एक काले धब्बे की तरह है लेकिन इस काले धब्बे पर सदियों से चली आ रही लोग तांत्रीक परमपराओं के स्थेश्टता भी पूरी शक्ति के साल भिजय हुई लोग तांत्रीक परमपराएं इन हरकतों के लिए भारी पड़ी है भारत के लोगों ने लोग तंत्र को कुचलने की सारी साजीसों का जवाब लोग तांत्रिक तरीके से ही दिया हम भारतिय कहीं भी रहे अपनी डेमोकरिसी पर गर्व करते हैं और हैं इंदुस्तानी गर्व से कह सकता है कि भारत मदर अब डेमोकरिसी है मध्य प्रदेश 36 गड़ की हर खबार सीधे आपके मोबाईल फोन पार अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और पाई पलपल की खबार